डीएलएड के शिक्षार्थियों, मैं ज्ञानदेव मणि त्रिपाठी आज आपके साथ कुछ ऐसी संस्थाओं के बारे में बातचीत करूँगा जिन संस्थाओं की महत्वपूर्ण भूमिका स्कूली शिक्षा की दशा और दिशा को निर्धारित करने में रहती है। आपने पहले जाना और सुना होगा कि राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था है जिसे हम एनसीईआरटी कहते हैं, जो दिल्ली में है। राष्ट्रीय स्तर पर जो कार्य एनसीईआरटी द्वारा संचालित किया जाता है, यह आवश्यकता महसूस की गई राज्यों में भी ऐसी एक संस्था होनी चाहिए जो राज्य की शिक्षाई समस्याओं या स्कूली समस्याओं का समाधान प्रस्तुत कर सके और साथ ही साथ राज्य स्तर पर स्कूली शिक्षा को अकादमिक नेतृत्व प्रदान कर सके, ठीक वैसे ही जैसे राष्ट्रीय स्तर पर एनसीईआरटी अकादमिक नेतृत्व प्रदान करता है। एससीईआरटी की स्थापना के पूर्व कई ऐसी राज्य स्तरीय संस्थाएँ थीं जो विभिन्न नामों से काम कर रही थीं, लेकिन 5 जनवरी उन्नीस के बाद इन सभी संस्थाओं का एक समेकित रूप तैयार किया गया, जिसे आज हम एससीईआरटी या राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के नाम से जानते हैं। कई राज्यों में इसे राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद भी कहा जाता है, लेकिन इनके कार्य, इनके काम में कोई बहुत विभेद नहीं है, क्योंकि ये संस्थाएँ स्कूल से जुड़ी हुई उन समस्याओं के लिए कार्य करने को कृत संकल्पित हैं जो स्कूली शिक्षा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने में मदद करती है। एससीईआरटी में कई विभाग होते हैं काम करने वाले। इन विभागों को अलग-अलग काम सौंपे गए हैं, जैसे सेवाकालीन प्रशिक्षण विभाग इनका है या अध्यापक शिक्षा विभाग है। यह विभाग उन शिक्षकों के साथ काम करता है या उन शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए काम करता है जो शिक्षक कक्षाओं में आने वाली समस्याओं या शिक्षाई समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं, या ऐसे यूँ कह लीजिए कि जब भी कोई परिवर्तन पाठचर्या या पाठ्यक्रम में किया जाता है तब उसका प्रभाव कक्षाओं में कैसे होगा, इसकी जानकारी या सूचना देने के लिए आवश्यक होता है कि हम शिक्षकों तक अपनी पहुँच बनाएँ। अब शिक्षकों तक पहुँच बनाने के लिए आवश्यक है कि हमारे पास कोई ना कोई अभिकरण हो। यह अभिकरण राज्य स्तर पर एससीईआरटी है और एससीईआरटी का यह विभाग, जिसे हम अध्यापक शिक्षा विभाग या सेवाकालीन विभाग कहते हैं, वह यह कार्य करता है।
इसके जो मुख्य विभाग हैं, उसमें आज के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण विभाग है, जिसकी चर्चा आवश्यक है, वह है पाठचर्या, पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तक विकास। जैसे एनसीईआरटी राष्ट्रीय स्तर पर पाठचर्या की रूपरेखा का विकास करती है, उसके आधार पर पाठ्यक्रम निर्धारित करती है और फिर पाठ्यपुस्तकों का विकास होता है, ठीक वैसे ही राज्य स्तर पर राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद या राज्य शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद एससीईआरटी राज्य स्तर पर राज्य स्तरीय पाठचर्या, पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों के विकास के लिए जिम्मेदार संस्था है। यह ज़िम्मेदारी एससीईआरटी को सौंपी गई है कि वह राज्य स्तर पर इन तीनों के बीच समन्वय स्थापित करते हुए, तीनों कहने का तात्पर्य है पाठचर्या, पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों के बीच समन्वय स्थापित करते हुए इनका विकास करे। आप सब जानते हैं कि स्कूली शिक्षा में अब दो महत्वपूर्ण स्तर हैं, प्रारंभिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा। एससीईआरटी इन दोनों स्तरों पर काम करती है, प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में भी और माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र में भी। प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में चुनौतियाँ बड़ी हैं क्योंकि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 के अस्तित्व में आने के बाद अब देश के 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य और मुफ़्त शिक्षा मिलना सुनिश्चित करना है। ऐसे में जो आरटीई के भी प्रावधान हैं, उनको लागू करने का काम या उनको लागू करने के लिए वातावरण निर्माण का कार्य भी एससीईआरटी द्वारा किया जाना है। तो पाठचर्या, पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तकों के विकास के साथ साथ उस शैक्षिक माहौल का निर्माण करना जिसमें हम अपने बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मुहैया कराना सुनिश्चित कर सकें, यह एससीईआरटी की महत्वपूर्ण भूमिका में शामिल है। एससीईआरटी के पास एक परीक्षा विभाग भी है। यह परीक्षा विभाग कई तरह की परीक्षाओं का संचालन करता है, जिसमें एक महत्वपूर्ण परीक्षा तो राष्ट्रीय प्रतिभा खोज की है, जो एनसीईआरटी द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर संचालित की जाती है, राज्य स्तर पर एससीईआरटी द्वारा संचालित की जाती है और कुछ विभागीय परीक्षाएँ होती हैं। लेकिन एक परीक्षा जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो वह परीक्षा है डाइट की। आप सब जानते हैं कि डाइट में प्रारंभिक शिक्षकों का सेवा पूर्व और सेवाकालीन दोनों तरह का प्रशिक्षण होता है और दोनों की परीक्षाओं का संचालन अकादमिक स्तर पर बोर्ड द्वारा परीक्षाओं का संचालन होता है, परिणाम घोषित किया जाता है, लेकिन कई राज्यों में यह कार्य एससीईआरटी ही करती है। अन्य राज्यों में एससीईआरटी परीक्षा संचालित भले ही न करे, लेकिन संपूर्ण पाठ्यक्रम पाठचर्या का निर्धारण, डाइट के जो हमारे व्याख्यातागण हैं उनके प्रशिक्षण का कार्य, डाइट का संचालन, डाइट में होने वाली गतिविधियों का अनुश्रवण, डाइट से मिलने वाले जो क्रियात्मक शोध के प्रतिफल हैं उनका विश्लेषण करना, उनको जानना, उनको दूसरों तक पहुंचाना या डाइट के अनुभवों को दूसरों तक पहुंचाना, यह महत्वपूर्ण काम है जो हमारा एससीईआरटी करता है।
एस के कार्यों में एक काम और भी अनिवार्य कार्य जो शामिल है, वो ये है कि एस विभिन्न शैक्षिक संस्थाओं के साथ तारतम्य बैठाकर काम करता है, सामंजन बैठाकर काम करता है। राज्य में यदि स्कूली शिक्षा में किसी भी तरह का कोई काम शुरू हो या शुरू शुरू किया जाए तो उसमें राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की महत्वपूर्ण भूमिका है। राज्य में यदि आप स्कूली शिक्षा में किसी भी तरह का हस्तक्षेप करना चाहते हैं, किसी भी तरह का कार्य करना चाहते हैं तो आपको एस के साथ मिल के काम करना पड़ता है या ऐसा काम करना श्रेयस्कर होता है, परिणामदायी होता है। तो ये, यह एक ऐसी संस्था है राज्य स्तर की, जो एक तरह से, अब तो आरटीई ने भी बहुत साफ साफ कहा है कि वह एक अकादमिक नेतृत्व जो है वह एस के हाथ में ही होगा और एस ही यह सुनिश्चित कर पाएगी कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा किस तरह से हमारे बच्चों तक पहुँचे और हमारे बच्चे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा लेकर एक योग्य और बेहतर व्यक्तित्व के साथ स्कूली जीवन से बाहर आए। तो इस तरह से एस की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है स्कूली शिक्षा के संचालन में। इस संस्थान के साथ ही एक और संस्थान जुड़ा हुआ है जिसे हम सीमैट के नाम से जानते हैं, राज्य शैक्षिक प्रबंधन एवं अनुसंधान संस्थान। यह जो शैक्षिक प्रबंधन का संस्थान है और जो एस है, एक तो उसके बीच का छोटा फ़र्क हम लोगों को यह जान लेना चाहिए कि एस जहाँ शैक्षिक या अकादमिक क्रियाकलापों पर केंद्रित कार्य करता है, वहीं सीमैट शैक्षिक प्रशासन पर काम करता है। शैक्षिक प्रशासन का मतलब है कि यदि आप थोड़ी देर के लिए इस विभाजन को मान भी लें कि शिक्षा के क्षेत्र में दो तरह के कार्य हैं, एक अकादमिक कार्य है, एक प्रशासनिक कार्य है, तो वैसे में अकादमिक कार्यों के लिए एस जिम्मेवार है और जो प्रशासनिक कार्य हैं, शिक्षाई प्रशासन के जो का, काम है, शिक्षा के प्रशासन से जुड़े हुए जो कार्य हैं, उसके लिए सीमैट जिम्मेवार है या यह जिम्मेदारी सीमैट को दी गई है। सीमैट नई संस्था है, इसको अस्तित्व में आए हुए महज दो दशक हुए हैं, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर इसकी छवि की यदि हमें तलाश करनी हो या यह जानना हो कि क्या ऐसी कोई संस्था है जो राष्ट्रीय स्तर पर सीमेट जैसा काम करती है, तो राष्ट्रीय स्तर पर सीमेट जैसा काम करने वाली संस्था आज न्यूपा है, जो पहले नीपा थी, जो शैक्षिक शोध एवं प्रशासन के क्षेत्र में, प्रबंधन के क्षेत्र में काम करती है। तो राष्ट्रीय स्तर पर अब न्यूपा जो जिस तरह का काम करती है उसी तरह का काम राज्य स्तर पर सीमेट को करना है। सीमेट में भी अलग अलग छोटे छोटे कई विभाग हैं जिसमें महत्वपूर्ण है शैक्षिक नीति और नियोजन विभाग, शैक्षिक प्रबंधन का विभाग।
शैक्षिक शोध का विभाग, शैक्षिक वित्त का विभाग, क्योंकि यह एक बड़ा मामला है शिक्षा में वित्त का, कि हम कितना प्रतिशत, एक बात तो हम सब कोई कहते रहते हैं लेकिन समझने की कोशिश नहीं करते कि कोठारी आयोग ने कहा था कि भारतीय शिक्षा में जीडीपी का सकल घरेलू उत्पाद का छः प्रतिशत खर्च किया जाना चाहिए। लेकिन इस छः प्रतिशत को किस तरह से समझें और अपने राज्यों के संदर्भ में किस तरह से समझें, यह कार्य सीमेट अपने इस विभाग के द्वारा अपने इस शैक्षिक वित्त विभाग में बैठकर करता है। दूसरा महत्वपूर्ण काम जो सीमेट करता है वो है शैक्षिक प्रशासकों का प्रशिक्षण। N C S C R T द्वारा शैक्षिक प्रशासकों का अकादमिक प्रशिक्षण या अकादमिक बिंदुओं पर प्रशिक्षण तो भले ही होता रहा है, लेकिन शैक्षिक प्रशासन पर उनके प्रशिक्षण की कोई सुदृढ़ व्यवस्था या बेहतर व्यवस्था सीमेट के पहले नहीं दिखाई देती है। थोड़े थोड़े करके हम उनका प्रशिक्षण कराते रहे हों, लेकिन कोई प्रशिक्षण की नियमित व्यवस्था नहीं रही है। ऐसे में सीमेट ने उस खालीपन को भरने का भी काम किया, जहाँ हम अपने राज्य के शिक्षा विभाग के विभिन्न स्तरों के पदाधिकारियों के प्रशिक्षण की व्यवस्था कर पाते हैं। और यह प्रशिक्षण हमें कई तरह से संवेदनशील बनाता है, कई बातों के प्रति आगाह करता है और हमें यह सीख देता है कि हमें आगे आने वाली शैक्षिक चुनौतियों का सामना करने के लिए अपने आप को किस तरह से तैयार करना चाहिए। तो सीमेंट की एक महत्वपूर्ण भूमिका इन शैक्षिक, इन शिक्षा विभाग के इन पदाधिकारियों के प्रशिक्षण की भी है जो शैक्षिक प्रशासन के लिए जिम्मेवार हैं या जिनके द्वारा नियमित शिक्षाई प्रशासन संचालित होता है और जिनके हस्तक्षेप से शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सी चीज़ें बदलती रही हैं, बदली जा सकती हैं। तो यह जो एक संगठन या संस्थान है, वह कोशिश ये यह करता है कि विभिन्न तरह के क्रियाकलापों के द्वारा राज्य स्तर पर ऐसे शैक्षिक नीतियों का निर्माण कर सके जिससे राज्य सरकार को अपनी नीति बनाने में सहूलियत हो या सुविधा हो। सुविधा का तात्पर्य यह है कि एक तरह से देखें तो सीमैट राज्य स्तर पर एक ऐसा संगठन है या एक ऐसी संस्था है जो राज्य सरकार को शिक्षाई नीतियों के निर्माण में शोध आधारित पृष्ठपोषण करती है, फीडबैक देती है। उसके पास, सीमैट के पास शोधों पर आधारित कुछ निष्कर्ष होते हैं जो वह सरकार को देती है कि हमें अपनी शिक्षाई नीतियों के निर्माण के लिए, शैक्षिक नीति के निर्धारण के लिए हमें अब इस तरह के शोधों से मिले हुए जो परिणाम हैं उनको ध्यान में रख के भी काम करना चाहिए। जैसे हम नहीं सोचते कि आखिर जो न्यायालय में लंबित मामले हैं उनका कि, किसी शिक्षाई प्रक्रिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा। हम कभी ये जानने की कोशिश नहीं करते कि इस तरह के जो लंबित कोर्ट केसेज हैं क्या वो शिक्षा को प्रभावित करते हैं या नहीं।
तो ऐसे में जो सीमेंट की भूमिका है वो इस तरह के विभिन्न कार्यों की तरफ हमारा ध्यान आकृष्ट करना भी है, जिन की तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता। तो सीमेंट इस लिहाज से राज्य स्तरीय एक ऐसा संगठन है, ऐसा, ऐसी संस्था है जो हमें विभिन्न शिक्षाई नियोजन या शिक्षा के नियोजन और इसकी, इसके बारे में संस्था है जो हमें शैक्षिक नियोजन और प्रशासन के बारे में सूचित करती है और साथ ही साथ राज्य स्तर पर बनने वाले नीतियों को स्वरूप प्रदान करने में मदद करती है। धन्यवाद।